हेलो फ्रेंड्स, हमारे YouTube channel study and motivation में आप सबका स्वागत है। साथियों, राज्य शिक्षा केंद्र द्वारा आज दिनांक 24 नौ 2024 को एक बहुत ही महत्वपूर्ण पत्र जारी किया है, जो समस्त डाइट प्राचार्य मध्य प्रदेश के नाम तथा समस्त मध्य प्रदेश के जिला परियोजना समन्वयक महोदय के नाम से जारी किया गया है। और ये जो पत्र है FLN एवं प्रिपरेटरी जो अध्ययन अध्यापन कराया जा रहा प्रिपरेटरी कक्षाओं का तथा FLN के माध्यम से उन कक्षाओं से संबंधित है, यानी कक्षाओं हेतु शिक्षकों द्वारा प्राप्त प्रशिक्षण के अनुसार कक्षाएँ आवंटित की जाए, यानी जिस प्रकार शिक्षकों द्वारा प्रशिक्षण प्राप्त किया है उसके अनुसार ही कक्षाएँ आवंटित की जाए, इस प्रकार की इसमें जानकारी दी गई है। कई साथियों ने यह पत्र पढ़ लिया होगा और देख लिया होगा। तो साथियों, इसकी पूरी जानकारी समझने के लिए कि अगर एक शिक्षक है तो क्या किया जाए, दो शिक्षक है तो क्या किया जाए, तीन शिक्षक है या तीन से अधिक शिक्षक है तो किस प्रकार की रणनीति होगी, किस प्रकार से अध्ययन अध्यापन कार्य होगा, किस प्रकार से कक्षाओं का आवंटन होगा, यानी एक एवं दो कक्षा कौन पढ़ाएगा और तीन एवं चार जो प्री प्रिपरेटरी के अंतर्गत आती है उनको कौन पढ़ाएगा, इस प्रकार से इसमें बिंदु बाय बिंदु समस्त जानकारी दी गई है साथियों। तो FLN संबंधी समस्त प्रकार की जानकारी तथा स्टडी मोटिवेशन एवं गवर्नमेंट जॉब संबंधी जानकारी का अपडेट तुरंत प्राप्त करने के लिए साथियों आप हमारे YouTube channel study and motivation को तुरंत सब्सक्राइब करें तथा वीडियो दोस्तों के साथ शेयर करें। और साथियों, आपको जो वर्तमान में सप्ताह दस आवधिक आकलन पहला चल रहा है उससे संबंधित समस्त विषयों के तथा समस्त कक्षाओं के वीडियो आपको मिल जाएंगे। तो साथियों, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा चैनल पर विजिट करके वीडियो देख सकते हैं। तो साथियों, इस पत्र को हम देख लेते हैं जिसमें क्रम बाय क्रम जानकारी दी गई है। जो जानकारी इस प्रकार है कि विषयांतर्गत लेख है कि अधिकांश जिलों में कक्षा एक से चार का प्रशिक्षण पूर्ण हो चुका है। विभिन्न स्तरों से की जाने वाली मानिटरिंग के दौरान यह संज्ञान में आया है कि प्रभारी प्रधानाध्यापक द्वारा शाला स्तर पर कक्षाओं के आवंटन के दौरान शिक्षकों द्वारा प्राप्त किए गए कक्षाओं के प्रशिक्षण के अलावा भी कक्षाएं आवंटित की जा रही है, अतः निम्नांकित निर्देशों का पालन सुनिश्चित किया जाए। यानी फ्रेंड्स, इसमें स्पष्ट दिया गया है कि जो प्रशिक्षण प्राप्त किया है जिन कक्षाओं का, उनके अलावा भी कक्षाएं दी जा रही है, आवंटित की जा रही है, तो वो किस प्रकार से आवंटन करना है उसके संबंध में पूरा निर्देश नीचे दिया गया है कि एक एवं दो जो FLN के अंतर्गत आती है उसका आवंटन किस प्रकार से होगा और जो तीन एवं चार जो प्रिपरेटरी के अंतर्गत आती है उसमें किस प्रकार से अध्ययन अध्यापन कार्य होगा और कौन से शिक्षक साथी करेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बिंदु क्रमांक एक, कक्षा एक एवं दो का प्रशिक्षण प्राप्त शिक्षकों द्वारा कक्षा एक एवं दो की कक्षाएं तो एवं कक्षा तीन एवं चार का प्रशिक्षण प्राप्त शिक्षकों को कक्षा तीन व चार का अध्यापन कार्य कराया जाए। फ्रेंड्स, इसमें स्पष्ट किया कि जिन साथियों द्वारा प्रशिक्षण जिन कक्षाओं का प्राप्त किया है उनको वही कक्षाएं प्रदान की जाए, उन्हीं के द्वारा अध्यापन कार्य कराया जाए। यदि शाला में दो शिक्षक ही है पदस्थ तो कक्षा तीन एवं चार पढ़ाने वाले शिक्षक द्वारा ही कक्षा पाँच का अध्यापन कार्य कराया जाएगा। यानी साथियों, इसमें स्पष्ट ये भी कर दिया गया है कि केवल दो ही शिक्षक है तो एक शिक्षक कक्षा एक एवं दो को पढ़ाएगा और दूसरे शिक्षक साथी कक्षा तीन, चार एवं पाँच को पढ़ाएंगे।
आगे देखेंगे कि तीन शिक्षकों की उपलब्धता पर कक्षा पांचवी हेतु पृथक शिक्षक द्वारा अध्यापन कार्य कराया जा सकता है। यानी तीन शिक्षक की यदि उपलब्धता है तो कक्षा पांचवी का जो कार्य है वो अन्य शिक्षक के द्वारा, पृथक शिक्षक के द्वारा किया जा सकता है। यदि फ्रेंड्स इसमें स्पष्ट हो गया है कि यदि तीन शिक्षक रहे तो पहला शिक्षक एक एवं दो ले लेगा, दूसरा शिक्षक तीन एवं चार लेगा और तीसरा शिक्षक साथी कक्षा पाँच ले लेगा। किंतु दो ही शिक्षक है तो पहला शिक्षक एक एवं दो को पढ़ाएगा तथा दूसरा शिक्षक साथी तीन चार एवं पाँच को अध्ययन अध्यापन कार्य करवाएगा। इस प्रकार से फ्रेंड्स आगे देखेंगे कि तीन से अधिक शिक्षक पदस्थ होने पर कक्षाओं का विभाजन इस प्रकार किया जाए कि दोनों कक्षाएँ, यानी कक्षा एक एवं दो अथवा कक्षा तीन व चार के आधे आधे बच्चे प्रत्येक शिक्षक को आवंटित हो। यानी साथियों, इसमें यह भी दिया गया है कि यदि तीन से अधिक शिक्षक साथी है तो उसका अध्यापन किस प्रकार से हो तो दोनों कक्षा, यानी जैसे कक्षा एक एवं दो और इस प्रकार से कक्षा तीन एवं चार। तो उदाहरण के लिए चार यदि शिक्षक साथी है तो साथियों इस प्रकार से हो सकता है कि पहला शिक्षक कक्षा एक एवं दो को पढ़ा लेगा, दूसरा शिक्षक साथी तीन एवं चार को पढ़ा लेगा और तीसरा शिक्षक साथी कक्षा पाँच को पढ़ा लेगा। और यदि इनमें से एक और शिक्षक साथी हमारा चौथे नंबर के बच रहे हैं तो कक्षा एक एवं दो में यदि छात्रों की संख्या अधिक है तो कक्षा एक एवं दो के आधे बच्चे लेकर के वो जो चौथे शिक्षक साथी बचे हैं उनको दे सकते हैं, या फिर कक्षा तीन एवं चार में अधिक बच्चे हैं तो कक्षा तीन एवं चार के बच्चों को आधा आधा कर लिया जाए और चौथे शिक्षक साथी उस कक्षा का अध्ययन अध्यापन कार्य करवा सकते हैं। इस प्रकार से फ्रेंड्स है। अब बिंदु क्रमांक दो की बात करें तो विकासखंड स्तरीय मास्टर ट्रेनर, जिस भी कक्षा स्तर के मास्टर ट्रेनर है और वह प्राथमिक शाला में पदस्थ है तो उन्हें अनिवार्य तो उन्हीं कक्षाओं का अध्यापन कार्य किया जाए जिस स्तर के वह मास्टर ट्रेनर है। फ्रेंड्स, मास्टर ट्रेनर के संबंध में भी स्पष्ट किया गया कि शिक्षक साथी जिस विषय के या जिस कक्षा के मास्टर ट्रेनर है, यानी जिस प्राइमरी में कक्षाओं की बात होती है तो जिस कक्षा के यदि एक दो के मास्टर ट्रेनर है तो कक्षा एक दो को ही विद्यालय में पढ़ाए और यदि तीन चार के मास्टर ट्रेनर है तो कक्षा तीन चार का अध्यापन कार्य करें। बिंदु क्रमांक तीन की बात करें तो जिला विकास खंड एवं जन शिक्षा केंद्र स्तर से प्रति माह की जाने वाली अकादमिक मानिटरिंग के दौरान न्यूनतम दो शालाओं का चयन इस प्रकार किया जाए कि विकास खंड स्तरीय मास्टर ट्रेनर यानी कक्षा एक एवं दो के हो सकते हैं और कक्षा तीन एवं चार के की शालाओं में अनिवार्यता सम्मिलित हो। इस प्रकार से फ्रेंड्स इसमें दिया गया कि जिला एवं विकास खंड एवं जन शिक्षा केंद्र स्तर पर जो मानिटरिंग की जाती है, अकादमिक मानिटरिंग की जाती है, तो उसके दौरान जो शालाओं का चयन किया जाए उसमें कम से कम दो शालाएं ऐसी होना चाहिए जहां पे मास्टर ट्रेनर पदस्थ है, यानी जिन शालाओं में मास्टर ट्रेनर है यदि उनकी वह पदांकित शाला हो, ऐसी शालाएं अनिवार्यता सम्मिलित की जाए। इसी क्रम में फ्रेंड्स आप पांचवा पॉइंट देखेंगे तो इसमें दिया गया है कि मॉनिटरिंग के दौरान सुनिश्चित करें कि मास्टर ट्रेनर की शालाओं में निर्धारित कक्षागत प्रक्रियाएं, प्रविधि का सुचारू संचालन, लर्निंग किट, पुस्तकालय का उपयोग आदि हो रहा हो और उनकी कक्षाओं में बच्चों का सीखना सुनिश्चित हो रहा हो। मास्टर ट्रेनर की शालाएं आदर्श शाला के रूप में विकसित हो एवं ऐसी शालाओं के प्रयासों को अन्य शालाओं में लागू करने हेतु प्रयास किए जाए। इस प्रकार से फ्रेंड्स अंतिम पॉइंट में दिया गया कि जो मास्टर ट्रेनर की जो शाला है वो किस प्रकार की होना चाहिए आप देख सकते हैं साथियों। उसमें पुस्तकालय का उपयोग हो, लर्निंग किट हो और सुचारू रूप से यानी प्रविधि विधि के अनुसार संचालित हो, यानी शिक्षक संदर्शिका में दी गई पाठ्य योजना के अनुसार संचालित हो और बच्चे उससे सीख रहे हो। इस प्रकार से फ्रेंड्स जो मास्टर ट्रेनर की शाला है उसको आदर्श शाला के रूप में विकसित हो, इस प्रकार से इसमें बताया गया है। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आपने देखा कि बिंदुवार बिंदु इसमें जानकारी दी गई है कि कौन से शिक्षक साथी के द्वारा प्रिपरेटरी की कक्षा तीन एवं चार का अध्ययन करवाया जाएगा और किस प्रकार से कक्षा पाँच का अध्ययन अध्यापन करवाया जाएगा और कौन से साथियों के द्वारा कक्षा एक एवं दो का अध्ययन अध्यापन करवाया जाएगा। इस प्रकार से फ्रेंड्स आपने यह जानकारी समझी। और इस प्रकार से साथियों FLN, प्रिपरेटरी तथा स्टडी मोटिवेशन एवं गवर्नमेंट जॉब संबंधित समस्त जानकारी की अपडेट वीडियो के माध्यम से तुरंत प्राप्त करने के लिए साथियों आप हमारे YouTube channel study and motivation को तुरंत सब्सक्राइब करें तथा वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करें। और साथियों आपको जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताएं ताकि हमारा मनोबल बढ़ता रहे और हम आपके लिए और अच्छे वीडियो और बहुत अच्छे तरीके से प्रेजेंटेशन कर आपके सामने प्रस्तुत करते रहें। और इसी प्रकार की जानकारी को प्राप्त करने के लिए साथियों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इसी प्रकार की जानकारी के साथ अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। तब तक के लिए थैंक यू फ्रेंड्स.